नमस्कार दोस्तों, आप लोग सुन रहे है स्टोरी फॉर आल। जी हाँ दोस्तों, हमारे चैनल का नाम चेंज करके स्टोरी फॉर आल रखा गया है। तो आए सुने हमारी आज की कहानी। हायोय में शीना की काड तेसी से जरी जा रही थी। शीना की बेस्ट फ्रेंट की शादी थी आज। काफे देर हो गई थी वहाँ से निकलने में। बार बार शीना के फोन पे किसी का कॉल आ रहा था। क्यूकि कॉल बार बार आ रही थी, तो शीना ने कॉल रिसिप किया। हलो कौन। दूसरी तरफ से कुछ अजीब सी आवास आ रही थी। जैसे की कोई बोल रहा था में। पर क्यूकि आवास साफ नहीं थी, तो इसलिए शीना ने कॉल कार दिया। पर कॉल काटने के कुछ देर बाद ही फोन फिर से बजने लगी शीना ने कॉल रिसिप किया इस भार भी दूसरी तरफ से कोई आवास नहीं आ रही थी तो शीना ने बोला हलो देखिए आप जो भी है बात में कॉल कीजिए मैं ड्राइट कर रही हूं फिलाल और शीना ने कॉल काट दिया कुछ ही सेकंट में फोन फिर से बजने लगी और इस बार शीना के कॉल काटने के पहले ही कॉल अपने आप ही रिसिप हो गई दूसरी तरफ से शीना को किसी की आवास सुनाई दी कोई बोल रहा था क्या हो शीना तुम मेरा फोन नहीं उठाओगी दूसरी तरफ से कोई बोल रहा था कि क्या हो शीना तुम मेरा फोन नहीं उठाओगी और इसके तुरंद बात कॉल अपने आप ही कट गई पर इससे शीना बहुत ही जादा खबरा गई थी क्यूकि उसने तो कॉल रिसे भी नहीं किया था तो फिर आखिर कैसे ऐसा हो सकता था शीना ने सोचा के फोन स्विच अप कर देने से शायद ये प्राब्लिम और नहीं होगी और इसलिए शीना ने तुरंद ही अपना फोन स्विच अप कर दिया अभी तक काफी रास्ता बाकी था और शीना से डर के मारे और ग्राइब भी नहीं किया जा रहा था फिर भी किसे तरहा से शीना गारी को आगे लेके जा रही थी कुछ देर तक सब कुछ शांध था कुछ देर बात शीना को महसूस होने लगा कि जैसे गारी में उसके अलावा भी कोई और मौजूद है जैसे मानो पीछे के सीट में कोई बैठा है पीछे मुर कर देखने की हिम्मत शीना में नहीं थी इतने में गारी अचानक से रुख गई गारी में किसी और की मौजूद की साफ महसूस हो रही थी किसी तरह से शीना ने गारी का दर्वासा खोला और भागना शुरू किया पीछे किसी की आने की आखट शीना को महसूस हो रही थी बस किसे तरह से हिम्मत जुटा के ओ भाग रही थी ड़के मारे किस तरफ जा रही है ये शीना को मालूम ही नहीं था काफे देर भागते भागते एक समय शीना के आखों के सामने अंधिरा चाने लगा और वो बेहोश हो गई जब आखे खुली तो शीना ने देखा कि वो एक कमरे में लेटी हुई है उसके आस पास कुछ लोग उसे घीरे हुए है शीना को होश आते देख उनमें से एक ने पूछा अब कैसा लग रहा है तो शीना ने बोला कि वो अप्ठीक है और इसके साथ ही शीना ने वो सब भी बताया जो उसके साथ कल रात को हुआ था सब सुनने के बाद उन लोगों ने शीना को बताया कि इस जगा पे पिछले दो मेहनों में कई बार ऐसा हुआ है और इसके पीछे का राज भी शीना को बताया गया करिबन दो मेहने पहले एक लरका काफी रात के हाईवोय से जा रहा था ड्राइफ करने के साथ ही वो अपने दोस्तों के साथ वीडियो कांफरेंस में बात भी कर रहा था ध्यान फोन के तरफ होने की कारण अचानक जब ट्राक सामने आ गई तो हो समहन नहीं पाया और एक्सिडेंट में उसकी मौत हो गई उस दिन के बाज से जब भी उस एक्सिडेंट की जगा के आस पास से रात को कोई इनसान अकेला गारी चला के गुजरता है तो उसके साथ ऐसा ही हासा होता है उस लेके की आथमा कभी फोन करके तो कभी किसी और तरह से परिशान करता है तो दोस्तों ये थी हमारी आज की कहानी अगर आपको ये कहानी पसंद आई है तो सरुर लाइक और शेयर करें हम फिर लोटेंगे एक नए कहानी के साथ